जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। देखिए, वक्त सभी का आता है, चाहे वो कोई भी हो, मतलब जो पेड़ से गिरा हुआ पत्ता रहता है जिसका ये कोई भी सपोर्ट नहीं रहता, उसका भी वक्त बदलता है। जब हवा चलती है तो उसकी भी जगह बदलती है। तो ऐसे में जो बड़े-बड़े नेता, तानाशाह देश ऐसे हैं जो कि अपनी जनता को कुछ भी नहीं समझते हैं और उनके ऊपर सिर्फ तानाशाही करते रहते हैं, उनका समय कैसे नहीं बदलेगा। china china जो कि एक क्लोज्ड इकोनॉमी भी हम कह सकते हैं एक हद तक, या फिर यूँ कह सकते हैं कि कम्युनिस्ट गवर्नमेंट वहाँ पर है, तो इस तरह की चीज़ें तो होंगी। शी जिनपिंग वहाँ के प्रेसिडेंट हैं और उनका बर्ताव किस तरह से रहा है पूरी दुनिया के प्रति, ये किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। कोविड के समय में क्या कुछ सवाल उनके ऊपर खड़े हुए थे, ये भी किसी से छुपा हुआ नहीं है। लेकिन अब ऐसे में चीन का एक बहुत बड़ा घोटाला निकल कर सामने आया है, जिसमें कि लोगों ने बैंक में पैसे डालना बंद कर दिए हैं और china की गवर्नमेंट भी इस बात का मेक श्योर कर रही है कि लोग अपने बैंक खातों से पैसे ना निकाल पाएँ। और इस चीज़ को रोकने के लिए आप यकीन नहीं मानेंगे, बैंकों के बाहर लड़ाई वाले टैंक खड़े कर दिए गए हैं। जी हाँ, ये दुर्भाग्य है कि कभी-कभी किसी लोकतांत्रिक देश में भी सरकार अपने जहन में ये मुगालते पाल बैठती है कि उनका शासन शाश्वत रहने वाला है, लिहाजा अब उन्हें अधिकार मिल गया है कोई भी फैसला लेने का। उन्हें अधिकार है देश की आर्थिक व्यवस्थाओं का पलीता लगाने का, उन्हें अधिकार है लोगों के अधिकारों को कुचलने का, उन्हें अधिकार है लोगों के भविष्य के साथ खेलने का। लेकिन वो कहते हैं ना कि राजनीतिक व्यवस्था में अंतिम शासन व्यवस्था शक्ति अगर किसी के पास होती है तो वह है जनता। लिहाजा अगर जनता का रोष अपने चरम पर पहुंच गया तो जलजला उठना तय माना जाता है, जैसे कि बीते दिनों श्रीलंका में देखने के लिए मिला था। श्रीलंका की सरकार की कुनीतियों के खिलाफ जनता सड़क पर आ गई, सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया और नतीजा ये हुआ कि रनिल विक्रमासिंघे से लेकर गोटबाया राजपक्षे तक को अपनी सत्ता गंवानी पड़ी। लेकिन अब आप मुझे सुनने के बाद ये सोच ही रहे होंगे अपने मन में कि आखिर मैं आप लोगों को श्रीलंका की आर्थिक जो भी क्राइसिस चल रहा है उससे रूबरू क्यों करवा रहा हूँ। तो देखिए, आपको बता दूं कि श्रीलंका जैसी कंडीशन अब china में भी देखने के लिए मिल सकती है। अगर हम विशेषज्ञों की बातों को सही माने तो कई देशों को आर्थिक मदद देते देते अब चीन का आर्थिक खजाना भी खत्म होने के कगार पर आ चुका है। हालात अब ऐसे हो चुके हैं कि चीन का विदेशी मुद्रा भंडार भी खत्म होने वाला है। विशेषज्ञों की माने तो अगर चीन में ये सिलसिला यूं ही जारी रहा तो आगामी दिनों में चीन में भी श्रीलंका जैसी कंडीशन देखने को मिल सकती है। हालांकि अभी भी चीन के कई इलाकों में शी जिनपिंग सरकार की कुनीतियों के खिलाफ मोर्चा खोला जा चुका है। आइए अब मैं आपको बताता हूं कुछ उन प्रोजेक्ट्स के बारे में जो कि चीन को आर्थिक गर्त में ढकेलने के अहम कारण माने जा रहे हैं। आपको बता दूं कि china में उन्नीस सौ उनचास में बी आर आई सबसे बड़ी योजना थी। इस योजना के अंतर्गत चीनी सरकार ने कई योजनाओं की शुरुआत करी थी, जिसकी कथित तौर पर मुख्य मकसद था देश में विकास की बयार को बहाना। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इस योजना के अंतर्गत चीनी सरकार ने कई देशों को आर्थिक मदद मुहैया कराई। चीन सरकार का मानना था कि ऐसा करके वो दूसरे देशों के साथ अपने संबंध प्रगाढ़ कर सकता है। हालांकि 2013 में इस योजना को पहली बार प्रस्तावित किया गया। इसके बाद इस योजना के अंतर्गत कई विकासशील देशों को 800 बिलियन से भी ज़्यादा की अदायगी करी गई। वहीं न्यूयॉर्क स्थित एक research ग्रुप रेड हिडियम की माने तो चीन के बैंकों ने साल 2020 और 21 में बावन मिलियन डॉलर का कर्ज दिया था। पहले दो सालों की तुलना में यह सोलह फीसदी ज़्यादा था। उधर अगर चीन के बैंकों की बात करें तो वे अपने ग्राहकों को पैसे देने की कंडीशन में अब बचे नहीं।
बीते दिनों चीन के हेनान प्रांत में लंबी लाइन देखने के लिए मिली थी। ये सभी लोग अपना रकम लेने की जद्दोजहद में लगे हुए थे, लेकिन बैंक इनके पैसे वापस देने की कंडीशन में नहीं दिख रहा था, जिसकी वजह से कई ग्राहकों ने बैंक के खिलाफ अपने रोष का प्रदर्शन भी किया। उधर चीन की कई कंपनियों में ताले भी जड़े जा चुके हैं। बेरोजगारी अपने चरम पर पहुंच चुकी है, लोगों के पास नौकरियां नहीं है। वहां रहने वाले युवाओं को भी अपना भविष्य अब अंधकारमय नजर आ रहा है। कई जगहों पर शी जिनपिंग के खिलाफ युवाओं में रोष भी देखने के लिए मिल रहा है। कई जगहों पर युवा वर्ग खुलेआम शी जिनपिंग सरकार की नीतियों की आलोचना करते हुए नजर आ रहा है। लेकिन चीन में बदहाल स्थिति यथावत जारी है। अब ऐसे में सरकार आगामी दिनों में वहां की बदहाल स्थिति को दुरुस्त करने की दिशा में क्या कुछ कदम उठाती है, इसी पर सबकी निगाहें रहेंगी, क्योंकि सभी को लोन देने वाला चीन अगर अब खुद लोन मांगने पे आ गया तो आप खुद सोचिए उसको कितनी ज़रूरत पड़ेगी। और सबसे बड़ी बात, बात बात में जो भारत से पंगा लेता रहता था, तो मुझे नहीं लगता कि भारत की तरफ से भी कोई मदद की जाएगी जिस प्रकार से श्रीलंका की जा रही थी। आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके ज़रूर बताएं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।